हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert triple six पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करें गाइस वो एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन पे है, ठीक है। अगर आप जिन जो भी देख रहे हैं वो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है या लेस कॉन्टैक्ट है, आपके partner से आपकी बात नहीं हो रही, चाहे एक या दो दिन हुए हैं, चाहे चार छः महीने हो गए, ठीक है, तो आप ये वीडियो दे, ज़रूर देख सकते हैं, ठीक है। इसमें कुछ ना कुछ आपके लिए ज़रूर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले इनके एनर्जीज देखेंगे। तो आज की वीडियो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन पे है, ठीक है। तो चाहे आप कैसा भी कॉन्टैक्ट में हो या नो कॉन्टैक्ट में बिल्कुल हो, ठीक है, तो जो भी ऐसा कुछ सोच रहे हैं आप लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है, वो सब लोग देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आप नहीं भी हैं तो भी रीडिंग देख सकते हैं, ओके, कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। रीडिंग में जाने से पहले छोटी सी जानकारी, पर्सनल रीडिंग के लिए आपको कॉल नहीं करना है, एक मैसेज करना है। मैसेज के लिए नंबर आपको स्क्रीन पे मिल रहा होगा, ठीक है। मेरा व्हाट्सअप नंबर है, उस पर मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, सारी जानकारी मिल जाएगी, बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं। इसके अलावा मेरी रिक्वेस्ट ये है गाइज़ कि आप फेसबुक चलाते हैं, इंस्टाग्राम चलाते हैं, ठीक है, तो वह मैं आपके वहाँ मैं आपको पूनम शर्मा के नाम से मिलूँगी। मेरे चैनल का नाम है Tarot expert triple six, ठीक है। तो एक बार फॉलो करके ज़रूर देखिएगा वहाँ भी, ठीक है। बहुत अच्छी रील्स हैं और आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, ठीक है। तो फॉलो करना मत भूलिए, ठीक है। मेरा Tarot expert triple six के नाम से एक पेज भी है, ठीक है, तो उसको भी फॉलो करके देखिए। चलिए आज की रीडिंग में चलते हैं गाइज, ओके। तो आज मैं देखने वाली हूँ गाइज कि आपका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपके partner की एनर्जीज़ क्या हैं, वो आपको लेकर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन को लेकर उनकी करंट एनर्जीज़ देख लेते हैं, ओके। चाहे सिचुएशन कुछ भी हो नो कॉन्टैक्ट को लेकर, चाहे आपके चार छः महीने हो गए हैं, चाहे आप रिसेंटली नो कॉन्टैक्ट में हैं, या फिर एक या दो दिन से आपकी बात नहीं हो रही, कोई भी सिचुएशन आपसे मैच कर सकती है, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या है नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में मेरे व्यूअर्स के partner की एनर्जीज। ऑल राइट, स्टार्ट करते हैं guys. So we have storm warning, adjacent possibilities, all tied up, broken heart, and last वाला कार्ड देखते हैं जर्नी का, ओके। नंबर टू है, नंबर टेन है, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी थ्री, नाइन, ठीक है। तो ये नंबर इंपॉर्टेंट होते हैं इसलिए बता रही हूँ। जर्नी का कार्ड है, यस, ये इंसान जो है क्या कर रहे हैं, यहाँ पे अगर कार्ड दिख रहे हो तो आपको देखिए ये जो है कहीं ना कहीं ट्रैवलिंग करके जा रहे हैं, या फिर इनकी मेन एनर्जी ये है कि या तो ये आपसे दूर रहते हैं या फिर कोई शिफ्टिंग चल रही है, या तो इनका ट्रांसफ़र हो गया या घर चेंज कर रहे हैं, मकान चेंज कर रहे हैं, इनका बिजनेस चेंज हो रहा है, यहाँ पे कहीं ना कहीं शिफ्टिंग दिखाई दे रही है इनके कार्ड्स में, ठीक है। तो ऐसा कुछ है, और अगर ये ऐसा कुछ नहीं है तो डेफिनेटली आपसे एक नई शुरुआत की सोच रहे हैं, एक नई जर्नी, एक न्यू स्टार्ट चाहते हैं। इनकी करंट एनर्जीज़ में ये है कि पहले डरते थे किसी बात से, इनको लग रहा था कि कोई तूफान आने वाला है इनकी लाइफ में, लेकिन अब ये डर से बाहर आ रहे हैं। कंप्लीशन का कार्ड है, मुझे ऐसा लगता है कि यस, ये जो तूफान था वो आके चला गया, अब इनको डर नहीं लग रहा है किसी बात को लेकर, ठीक है। आपसे जो नो कॉन्टैक्ट है उसमें इनको कुछ कुछ चीज़ें डरा रही थी, लेकिन अब जो है कहीं ना कहीं डर से बाहर आ रहे हैं आपके partner. इवन स्टिल इनके पास बहुत सारे अनकंसीडर ऑप्शन है, ठीक है। ये ऑप्शंस को चेक कर रहे हैं, जो नहीं समझ में आ रहा उसको भी देख रहे हैं, ठीक है। ऑल टाइड अप, मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं कोई थर्ड पर्सन की वजह से ये बहुत ज़्यादा टाइड अप है, ठीक है, तब बंधा हुआ फील करते हैं। ब्रोकन हार्ट का कार्ड है, ये अपनी हार्ट की हीलिंग चाहते हैं, इसलिए कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना कोई फैमिली ड्रामा है, फैमिली इश्यूज़ है, उसको हील करके आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है। तो आपकी सिचुएशन कहीं ना कहीं घर गृहस्थी से संबंधित है, आपकी सिचुएशन कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी को लेकर स्टक है, इसलिए, ठीक है, इसलिए आपकी ये सिचुएशन नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है। और स्टिल अगर ये दोनों बातें नहीं है तो यस मुझे ऐसा लगता है इनके पास ऑप्शन है, ऑप्शन को लेकर इनको समझ में नहीं आ रहा क्या किया जाए, तो यस ये कन्फ्यूजन की स्थिति है, इसलिए आपसे नो कॉन्टैक्ट है, ठीक है। चलिए इन नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में ये नई जर्नी स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। ये आपके बारे में क्या सोच रहे हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में, यूनिवर्स हमें गाइड कीजिएगा। मेरे व्यूअर्स के से जो रिश्ता है इनका, उसके बारे में क्या सोच रहे हैं, व्यूअर्स से जो रिश्ता है उसके बारे में क्या सोच रहे हैं, एंजल डिवाइन गाइड कीजिएगा हमें। मेरे व्यूअर्स के partner जो रिश्ता मेरे व्यूअर्स है उसके बारे में क्या सोच रहे हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में। ओके, तो सबसे पहला कार्ड है टाइम, ये दो कार्ड हैं actually. Okay, time for a nap है मेरे पास, number twenty four, seventeen the fact, number sixteen all that glitter और कम्युनिटी। देखिए क्या सोच रहे हैं, नंबर एट है और यहाँ पे सिक्सटीन भी है और यहाँ पे नंबर फाइव। इनको ये फील हो रहा है कि इनको पुरानी किसी पास्ट को रिलीज़ करना है। हो सकता है कोई रिलेशनशिप ऐसे थे जो चले नहीं, बट उनकी अभी भी शायद हो सकता है कि ये देख रहे हैं। अनकंसीडर ऑप्शन को देखने का मतलब ये है कि जो नहीं काम में आ सकते या फिर नहीं जिस रिलेशनशिप में जा सकते उनको भी चेक करें, ठीक है। तो हो सकता है कि कोई ऐसी बात है जिसको इनके फैमिली मेम्बर्स चाहते हैं कि उनसे शादी कर लो, या फिर कोई ऐसा रिलेशनशिप जो इन पर थोपा जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह की बातें मुझे यहाँ पे लग रही है। तो क्लीन it up, मुझे ऐसा लगता है कि अब जो चीज़ें सर्व नहीं कर रही, जो चीज़ें इनके काम की नहीं है, जो रिश्ते नहीं बन सकते, उनको ये let go कर रहे हैं, ठीक है, क्लीन कर रहे हैं कि मुझे इनकी कोई ज़रूरत नहीं है अब, ठीक है। तो ये अनकंसिडर ऑप्शंस को तो चेक कर रहे हैं, बट जिनसे कोई मतलब नहीं है उनको जाने दे रहे हैं, let go कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर नंबर ट्वेंटी वन का भी कार्ड है। यहाँ पे देखिए ये अब जो है बिल्कुल टेंशन में नहीं रहना चाहते, टाइम फॉर अ नैप, ये रिलैक्स होकर चलना चाहते हैं। कुछ फैक्ट आपके साथ है डेफिनेटली, कुछ सच्चाइयाँ इन्होंने जानी है, ठीक है, कि कुछ चीज़ों को ये बदल नहीं पाएंगे, लेकिन स्टिल ये जानते हैं कि इस रिलेशनशिप में सच्चाई ये है कि पहले शायद ये ग्लिटर्स यानी कि चमकती चीज़ों के पीछे भाग रहे थे, लेकिन अब इनको सच्चाई समझ में आने लगी है कि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, हर चमकती चीज़ आप नहीं होते हो, ठीक है। आप जैसे फीलिंग हर किसी में नहीं आ सकती। तो ये चीज़ें इनको समझ में आने लगी है और ये डेफिनेटली आपको अपने विचारों के मानने वाला, आपको अपने अपने तरह एक इंसान मानते हैं और डेफिनेटली आपको पसंद करते हैं, क्योंकि इनकी विचारधाराएं आपसे बहुत मिलती है। आप एक कम्युनिटी के हो, ठीक है, आपकी कुछ बातें ऐसी हैं जो कि इनको बहुत ज़्यादा रियलाइजेशन करा चुकी है, ठीक है। तो अब ये जो है फैक्ट को जानते हुए भी इनको ये रियलाइज़ होता है कि आप जो है आप एक सच्चे इंसान हो और हर सच्चे सोने की चमक अलग ही होती है, हर कोई चीज़ चमकती हुई सोना नहीं होती। पहले शायद ये चमकती चीज़ों के पीछे भाग रहे थे, लेकिन अब इनको सच्चाई समझ में आने लगी। तो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में कुछ रियलाइजेशंस हो रहे हैं, ऐसा मैं देख रही हूँ, ठीक है। चलिए और देखते हैं रिश्ते को लेकर क्या सोच रहे हैं, यूनिवर्स हमें गाइड कीजिएगा। मेरे व्यूअर्स के partner नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में इस रिश्ते के बारे में क्या सोच रहे हैं। Okay, five of cups, five of cups की एनर्जी को क्लैरिफाई कीजिए। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, आपको लेकर क्या सोच रहे हैं।
मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या सोचे हैं? दी एम्परर, एम्परर क्लैरिफाई कीजिए। एट ऑफ सॉर्ड्स, फीलिंग्स क्या हैं? स्टार, स्टार क्लैरिफाई कीजिए। किंग ऑफ कप्स, चाहते क्या हैं मेरे व्यूअर्स से, चाहते क्या हैं? Two of pentacles, two of pentacles clarify कीजिए। सेवन ऑफ वॉन्ड्स, और यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की छवि है, यानी कि ये जो है आपसे रिश्ते को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं, स्टेबल रिलेशनशिप चाहते हैं। अभी क्या सोच रहे हैं अभी ये वाकई में अगर आप इनके स्पाउस हो या फिर अगर कोई partner, मतलब जैसे कहते हैं ना आप स्पाउस नहीं भी हो तो आपको एक परफेक्ट partner की छवि के रूप में ये देख रहे हैं, ठीक है। आप जैसा कोई नहीं, इनको ये लगता है नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपकी याद आ रही है किसी को, आपसे रिलेशनशिप स्टेबल वापस करना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपके रिलेशनशिप को लेकर क्या सोच रहे हैं। एक्चुअली ये जो है इंसान बहुत ज़्यादा पछता रहे हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन को क्रिएट करके। इनसे कुछ गलतियाँ हुई हैं जिनका रियलाइजेशन इनको हो चुका है, ठीक है। अब ये वापस विक्टोरियस होना चाहते हैं। स्ट्रगल है इस रिलेशनशिप में, वापस आने के लिए इनको बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा, पर ये वापस आना चाहते हैं। और यहाँ पे देखिए क्या है, ये जो इंसान है आपके बारे में क्या सोच रहे हैं कि आप आप जो है थर्ड पार्टी के कारण कहीं ना कहीं कंट्रोल कर रहे हो। आप कहीं ना कहीं आपके जैसे कहते हैं ना पेरेंट्स के अलावा या फिर किसी ऐसे इंसान से मतलब अपने आप को कंट्रोल कर रहे हो जहाँ पे आपको बंधन फील होता है, ठीक है। आप अपने आप को कंट्रोल कर रहे हो, ये इनको लगता है, ठीक है, क्योंकि आप फंसे हुए हो, बंधे हुए हो, ठीक है। आपके लिए रिकन्सलेशन दिखाई दे रहा है इनकी नज़रों में, होपफुल हैं कि आपसे दोबारा बातें सही होगी, ठीक है। रिकन्सलेशन चाहते हैं क्योंकि स्टिल इनके दिमाग में जो है आपके लिए फीलिंग्स हैं, इनके दिल में जो है एक्सप्रेस नहीं कर रहे पर आपके लिए फीलिंग्स हैं, आपके लिए भावनाएँ पनप चुकी है, ठीक है। ये आपसे चाहते क्या है, जगलिंग से बाहर निकलने के लिए चाहते हैं आपसे। अगर आपके पास दो ऑप्शन है, आप जो है कहीं ना कहीं इनके लिए जगलिंग कर रहे हैं, तो आप जगलिंग से बाहर निकल कर आप इनके लिए कुछ स्टैंड ले ये चाहते हैं, ठीक है। आप इनके लिए कुछ करें ये चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये जो है आपको परफेक्ट partner की छवि के रूप में देख रहे हैं, ठीक है। तो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में ओवरऑल ये सोच रहे हैं, ठीक है। इनका नेक्स्ट क्या कदम हो सकता है, चलिए देख लेते हैं दूसरी डेक से। नेक्स्ट नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में मेरे व्यूअर्स के partner क्या कर सकते हैं, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट क्या करने वाले हैं, क्या ये कॉन्टैक्ट नो कॉन्टैक्ट ख़त्म होगा या नहीं, क्या है इनका नेक्स्ट कदम मेरे व्यूअर्स के partner का जिनसे नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, क्या ये नो कॉन्टैक्ट ख़त्म करने वाले हैं, चलिए देखते हैं क्या होगा। ये जो एक्शन है इनका वन वन वीक तक देखा है मैंने, ठीक है। This sun, wow guys, queen of swords, nine of pentacles, okay.
और यहाँ पे एम्परर। देखिए सबसे बड़ी बात ये यहाँ की, यहाँ पे देखिए मुझे ऐसा लगता है कि आपके partner किसी न किसी कंट्रोल में थे अभी तक, ठीक है। क्वीन ऑफ सॉर्ड्स एक कंट्रोलर होता है, एम्परर भी एक जैसे कहते हैं ना कंट्रोलर माना जाता है, ठीक है। तो ये अपने आप को रोक रहे थे, किसी बंधन में थे या किसी के अंडर में थे, ठीक है, यानी कि कंट्रोल में थे। ये जो है अब इनको, इनके पास एक क्लियरिटी आ चुकी है, रीबर्थ करना चाहते हैं। यहाँ पे देखिए इनकी मेन एनर्जी है कि अब इनको कोई डिसीजन लेना है, स्टिल ये डिसीजन शायद पेंडिंग होगा, लेकिन अब ये किसी के कंट्रोल में नहीं रहना चाहते, अपने डिसीजन खुद लेना चाहते हैं। तो ये जैसे कहते हैं ना सन की ऊर्जा है, यानी कि इनको कुछ अवेकनिंग आ रही है, ये न्यू बिगनिंग के लिए रेडी हो रहे हैं, कुछ क्लियरिटी आ रही है। अब ये किसी के कंट्रोल से बाहर आके आज़ाद होना चाहते हैं। नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, ये आज़ादी चाहते हैं किसी के कंट्रोल से, ठीक है। और ये अपने आप को खुद को जैसे कहते हैं ना अपने डिसीज़न खुद लेना, अपनी चीज़ें अपने आप करना, ठीक है, इस तरह की एनर्जी, यानी कि माई वे और हाईवे चलने वाली एनर्जी है, ठीक है। पूरी तरह ये ज़िद में आ गए हैं किसी की और डेफिनेटली किसी कंट्रोल से बाहर आके आज़ाद होना चाहते हैं, ठीक है, अपने खुद के डिसीज़न खुद लेना चाहते हैं। ये मुझे इनकी नेक्स्ट कदम दिखाई दे रहा है। तो आपके लिए अगर इनकी दिल में वाकई में प्यार है तो ये जो ये चाहते हैं वही करेंगे, ठीक है। क्योंकि ये जो ये पर्सन होता है एम्परर वाला, ये एक ज़िद्दी इंसान होता है। इनके मन में अगर कोई बात आ गई तो वो ज़िद के अपनी ज़िद पूरी करके ही रहते हैं। तो ये मुझे मान के चलिए कि किसी से आज़ाद हो रहे हैं और ये आपके लिए पर्टिकुलर कोई ना कोई सिचुएशन है जिसमें कुछ ना कुछ कदम उठाना चाहते हैं, ठीक है। माई वे और हाईवे चल रहे हैं। तो ये सन की ऊर्जा है, यस, आपका रिबर्थ होने वाला है, आपके कनेक्शन में एक दोबारा रिकन्सलेशन होने वाला है, आप लोगों का एक दोबारा स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। बहुत सारे लोगों के लिए मुझे एक रीबर्थ नज़र आ रहा है, ठीक है, आपका रिलेशनशिप दोबारा स्टार्ट होगा, ठीक है। तो ये इनका नेक्स्ट एक्शन है। और यस, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में अगर आपसे कॉन्टैक्ट नहीं हो रहे हैं तो ये कब तक होगा, मुझे वन मंथ या फिर ट्वेंटी डेज़ मुझे यहाँ पे लग रहे हैं, ठीक है। अदरवाइज़ वन मंथ या फोर वीक्स मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपकी सिचुएशन में कोई ना कोई डेवलपमेंट या जैसे कहते हैं ना एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन ख़त्म होते हुए नजर आ रही है, ठीक है। तो ये आपकी रीडिंग थी गाइज। थोड़े से इनके दिल के मैसेजेस पढ़ लेती हूँ। अगर आपसे नो कॉन्टैक्ट है तो ये एक्चुअली में क्या कहना चाहते हैं आपसे। ओके, एक कार्ड आ चुका है और ये दूसरा, और एक और लेंगे हम। आपसे क्या कहना चाहते हैं। ओके <clears throat> तो ये वाला कार्ड ऐसा है और इस पर क्या लिखा हुआ है, चलिए हम पढ़ लेते हैं। <clears throat> फ्रीडम, देखिए जैसे मैंने फ्रीडम की बात कही कि ये कहीं से आज़ाद हो रहे हैं, तो इस पर लिखा हुआ है there is nothing stopping you, the path is clear if you want it to be, ठीक है। अगर आपका जो रास्ता बिल्कुल क्लियर है, अगर आप कुछ करना चाहते हो तो कुछ भी आपको रोक नहीं सकता, ठीक है। तो ये फ्रीडम चाहते हैं। दूसरा कार्ड हमारे पास है वेट, ये ऐसे आप क्या कहना चाहते हैं कि वेट करें, ठीक है। Don't rush into the into it, ठीक है। किसी भी बात के लिए रश मत करिए, यानी कि जल्दीबाजी मत करिए। Allow nature to take its course, यानी कि नेचर को अपने आप करने दीजिए, गो विद द फ्लो करिए, ठीक है। और तीसरा है अ मैसेज फॉर यू, यानी कि ये स्पेशली आपके लिए मैसेज देना चाहते हैं। I am thinking of you this very moment, यानी कि ये इस वक्त जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं आपको ही याद कर रहे हैं।
Your love fills me with light I love you यानी कि आपका जो प्यार है इनको लाइट से भर रहा है और ये आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। तो ये आपके लिए बहुत अच्छे मैसेजेस हैं गाइज़ अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है तो बहुत जल्दी आपको अप्रोच कर रहे हैं वेट करने के लिए बोल रहे हैं, ठीक है? जल्दबाजी मत करिए डेफिनेटली कहीं से फ्रीडम पाकर ये आपके पास आने वाले हैं। तो बहुत अच्छी रीडिंग है आज गाइज़ तो आपको लाइक करना तो बनता है गाइज़ इसके लिए इतना तो करेंगे आप, ठीक है? तो लाइक के साथ सब्सक्राइब करना भी बनता है गाइज़ और यस मेरी वीडियोस पसंद आती है तो नेक्स्ट टाइम ज़रूर मेरा वेट कीजिएगा। Thank you so much अभी तक के लिए बस इतना ही। Bye bye guys.